स्वागत है आपका अपने चैनल KCLTutorial में। दोस्तों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं BPharm 7 semester का सब्जेक्ट है इंडस्ट्रियल Pharmacy सेकंड, जिसमें कि पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन है, पूरा का पूरा सब्जेक्ट। इसमें कुछ भी डोजेस फॉर्म के बारे में नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में है, कैसे आप कंपनी खोलते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो कौन कौन से अप्रूवल्स लेने होते हैं, जैसा कि आपने जूरिस्प्रूडेंस में कुछ हद तक पढ़ा था। तो आज हम लोग इस सब्जेक्ट का यूनिट नंबर 5वां यानी कि आखिरी यूनिट शुरू करने जा रहे हैं और ये क्लास छोटा है तो एक ही लेक्चर में ये पूरा का पूरा यूनिट खत्म हो जाएगा और आज क्लास में हम लोग पांचों यूनिट खत्म कर लेंगे। तो आज का जो सब्जेक्ट है, वो टॉपिक है, उसका नाम है CDSCO, Central Drug Standard Control Organisation. देखिए दोस्तों, इसको समझिए। जैसे अगर आप कभी कोई मेडिकल स्टोर खोलते हैं, कोई लाइसेंस लेते हैं, कोई दवा की दुकान खोलते हैं, कोई कंपनी डालते हैं, तो आपके पास ड्रग इंस्पेक्टर होते आते हैं। ड्रग इंस्पेक्टर दो तरीके से होते हैं, एक स्टेट के ड्रग इंस्पेक्टर होते हैं जो स्टेट गवर्नमेंट कंट्रोल करती है, एक होते हैं सेंट्रल के ड्रग इंस्पेक्टर जिसको भारत सरकार यानी केंद्र सरकार कंट्रोल करती है। तो बड़े अप्रूवल्स सेंट्रल गवर्नमेंट देती है, छोटे अप्रूवल्स स्टेट गवर्नमेंट देती है और दोनों को आपस में कोलैबोरेशन होता है। तो जो CDSCO है एक ऐसी संस्था है जो सेंट्रल गवर्नमेंट चलाती है। नाम से लग रहा है सेंट्रल, पहला शब्द है central drug standard control organisation है। दवा के बारे में जितने भी अप्रूवल्स है, कोई नया ड्रग का अप्रूवल है, कोई फॉरेन से ड्रग मंगाना एक्सपोर्ट करना है, कोई नई कंपनी स्टार्ट करनी है, जो भी बड़े लेवल के अप्रूवल्स होते हैं वो हमेशा केंद्र सरकार के द्वारा दिए जाते हैं और उसको गवर्न करने वाली जो संख्या है, संस्था है, this is CDSCO। जैसे हमारे जो स्टेट में जो होते हैं वो PCI maintain करती है, स्टेट PCI जो होती है वो स्टेट में देखती है, लेकिन सेंट्रल लेवल पे जो सभी Pharmacy के चीजों को कंट्रोल करती है, नियम कानून बनाती है, पदाधिकारी होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, वो CDSCO के अंतर्गत आते हैं। तो CDSCO के बारे में आपने थोड़ा बहुत समझ लिया। इसका पूरा नाम है central drug standard control organisation. चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। सिलेबस देख लेते हैं आपके सामने। सिलेबस क्या क्या है दोस्तों, ये पूरा का पूरा सिलेबस है, अपने सिलेबस से मैच कर लीजिएगा। यही आपको इतना ही टॉपिक आपको इस यूनिट में पढ़ना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले CDSCO क्या है जानते हैं। तो CDSCO के बारे में थोड़ा सा आपको मैं दे देता हूँ इंट्रोडक्शन। जो central drug standard control organisation है, ये क्या करता है, हमारे पूरे देश में सेंट्रल लेवल पे, केंद्र लेवल पे रेगुलेट करता है ड्रग कॉस्मेटिक्स को, डायग्नोस्टिक किट्स को और डिवाइसेस को इंडिया में। इसके साथ साथ इसका जो हेड होता है, इसका जो प्रमुख होता है इस संस्था का, उसे हम DCGI कहते हैं, drug controller general of India. यानी जो ड्रग कंट्रोलर जनरल होते हैं वो इस संस्था के सबसे हेड होते हैं और इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सेफ्टी की, इफिशियंसी की, क्वालिटी की, स्टैंडर्ड की, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट और फार्माकोपिया का जो पब्लिकेशन होता है हर साल, ये सारा का सारा कंट्रोल CDGI के पास होता है, जो कि इस संस्था के हेड होते हैं। ठीक है। और CDGI को दो और संस्था यानी दो और लोग होते हैं जो सुझाव देते हैं, सलाह देते हैं, वो DTAB, drug technical advisory board, आपने पढ़ा है जूरिस में, और दूसरा DCC, drug consultative committee. ये दो जो टीम होती है ये हमेशा DCGI को सजेशन देती है ताकि वो नियम कानून को इम्प्लीमेंट कर सके, नियम कानून को बना करके फॉलो करा सके।
ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट के पास क्या क्या अधिकार होते हैं? उनके पास अधिकार है लाइसेंसिंग का, इंस्पेक्शन का, ड्रग की मैन्युफैक्चरिंग को रिकॉल का, ये सब चीजें। लेकिन जो CDSCO है वो बड़े लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे WHO के साथ काम करके पूरे इंडिया में GMP को, प्रैक्टिस को लागू कराती है। यानी जो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस है उसका कंट्रोल CDSCO करता है WHO के साथ मिलकर। ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन पार्ट था, आपको मेरे ख्याल समझ में आ गया होगा। आगे बात कर लेते हैं जो CDSCO है, देखिए इसका जो मेन ब्रांच है वो दिल्ली में है। ठीक है, जो CDSCO का मेन ब्रांच है वो कहाँ है? नई दिल्ली में है। जो इसका कंट्रोल भारत सरकार किस मंत्रालय के अंतर्गत है? Directorate General of Health Services, Ministry of Health and Family Welfare, Government of India. परिवार स्वास्थ्य एवं कल्याण मंत्रालय, जो ये परिवार स्वास्थ्य और कल्याण मंत्रालय है भारत सरकार का, उस मंत्रालय के अंतर्गत CDSCO काम करता है। ये सब पॉइंट आपको मैं याद करा रहा हूँ, पॉइंट कॉपी में लिख लीजिएगा और आपको एग्जाम में याद लिखना है। उसके अंतर्गत काम करता है। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, CDSCO Delhi में है, किस मंत्रालय के अंदर है? It is the Ministry of Health and Family Welfare, Government of India, Bharat सरकार के कौन सा है? स्वास्थ्य कल्याण परिवार मंत्रालय। और इसका जो है, इसके जो हेड होते हैं वो कौन होते हैं? CDGI, Central Drug General of India. अब जो Drug Controller General of India है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? नए ड्रग को अप्रूवल देना, मेडिकल डिवाइसेस को अप्रूवल देना, क्लिनिकल ट्रायल जो किसी दवा के चल रही है उसको अप्रूवल देना, ठीक है, और सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर ढेर सारे लोगों को अपॉइंट करना, जैसे ड्रग इंस्पेक्टर वगैरह को अपॉइंट करना। इसके जोनल ऑफिसर कहाँ कहाँ पे? भाई हेड ऑफिस तो दिल्ली में है, पूरे इंडिया में जोनल ऑफिसर्स कहाँ है? मुंबई में है, कोलकाता में है, चेन्नई में है, गाजियाबाद में है, अहमदाबाद में है और हैदराबाद में। ध्यान दीजिएगा, इतनी जगह इसके जोनल ऑफिस है। और सब जोनल ऑफिस कहाँ है? चंडीगढ़, जम्मू और बैंगलोर, यहाँ पे उसके सब जोनल ऑफिसर्स हैं। या ध्यान दीजिएगा ऑफिस। फिर आगे बात कर लेते हैं थोड़ी सी और इसके ब्रांचेस देख लेते हैं। इनके जो सेंट्रल CDSCO के द्वारा जो इनके द्वारा कंट्रोल लेबोरेटरी है उनको सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरीज कहते हैं। ठीक है, देखो स्टेट में अलग लेबोरेटरी होती है, सेंट्रल में अलग होती है। ये कहाँ कहाँ? ये कोलकाता में है, मुंबई में है, चेन्नई में है, कसौली में है, गुवाहाटी में है और चंडीगढ़ में। ये पूरे भारत में CDSCO के सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरीज, ये सबको नाम आपको याद रखना है कहाँ कहाँ पे, एग्जाम पे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कई बार पूछे गए। चलिए आगे बढ़ लेते हैं हम लोग। अब हम बात करते हैं क्या काम है जो CDSCO एक संस्था है जो भारत सरकार के द्वारा अधीनित है, जो केंद्र सरकार की संस्था है, इसके काम क्या क्या, इसके कुछ काम है। पहला है approval of new drugs and clinical trial. जितनी भी नई दवाइयां बनती है और नए दवाओं की जो भी क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं उनका अप्रूवल कौन देता है? CDSCO देता है। इंपोर्ट रजिस्ट्रेशन एंड लाइसेंसिंग, बाहर से विदेश से कोई दवा मंगानी है, कोई दवा भेजनी है, उसका रजिस्ट्रेशन लाइसेंस कौन देता है? सेंट्रल गवर्नमेंट CDSCO देता है। ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट में जो अमेंडमेंट होते हैं, जो लगातार परिवर्तन होते हैं, नए नए रूल्स बढ़ते रहते हैं, घटते रहते हैं, उसको भी अमेंडमेंट कौन करता है? CDSCO करता है। Banning of drug and cosmetic, कोई ड्रग जिसका दुष्प्रभाव है, लंबे समय तक लोगों को बीमार कर रहा है, जिसका साइड इफेक्ट आ रहे हैं, उस पर रिसर्च के बाद उन दवाओं को बैन करने का काम भी कौन करता है, CDSCO करता है। Grant test licence, personal licence है, NOCs for export. अगर आपको कोई दवा विदेश भेजनी है तो उसके लिए आपको जो पर्सनल लाइसेंस चाहिए, लोन लाइसेंस चाहिए, टेस्ट लाइसेंस चाहिए, ये सब भी ग्रांट आपको CDSCO ही प्रोवाइड करता है। सेंट्रल ड्रग लेबोरेटरी में टेस्टिंग कौन कैसे करेगा, ये भी CDSCO provide करेगा। इंडियन फार्माकोपिया जो हर साल 2 साल 3 साल में अमेंडमेंट होता है, उसमें नई चीजें आती है, जो लगातार नए इवोल्यूशन मॉडल आते रहते हैं, उसका भी प्रिंटिंग पब्लिकेशन कौन करता है, CDSCO कराता है। ठीक है, एडवर्स ड्रग रिएक्शन की मॉनिटरिंग भी करता है, इसके साथ साथ टेक्निकल मैटर्स में गाइडेंस करता है राज्य सरकारों को, बाकी सरकारों को भी एक गाइडेंस करता है। ये CDSCO का सबसे अलग काम है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं जो हमारा स्टेट है, जैसे हम उत्तर प्रदेश में रहते हैं, तो हमारे स्टेट का जो ढांचा है वो Pharmacy का कैसा है, यानी उसमें कैसा है, तो वहां CDSCO तो नहीं है, तो वहां दो चीजें होती है, एक ड्रग कंट्रोलर होता है और एक लेबोरेटरी होती है। तो जो ड्रग कंट्रोलर कमीशन होता है उसके अंदर सेंट्रल ड्रग कंट्रोलर आते हैं, उसके अंदर ड्रग इंस्पेक्टर आते हैं, उसके अंदर कुछ और स्टाफ आते हैं, और लेबोरेटरी में एनालिस्ट होते हैं और सपोर्टिंग स्टाफ होते हैं। ये एक ढांचा है स्टेट में कैसे काम करता है, कौन कौन से पदाधिकारी यहाँ पे काम करते हैं। ठीक है, अब स्टेट जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है जो भारत सरकार के अंतर्गत, तो राज्य हो गए। अब राज्यों में जैसे मान लो यूपी, एमपी, बिहार, राजस्थान, इन सब में जो डीआई होते हैं, यहाँ पे जो अथॉरिटी होती है, जो वहां पे मेडिकल स्टोर, छोटी मोटी कंपनियां, उनको जो अप्रूवल देती है, उनके काम क्या क्या है। तो नेक्स्ट टॉपिक है function of state licensing authority. तो पहला है licensing of drug testing laboratory. जो ड्रग टेस्टिंग लेबोरेटरीज है जहां पे जितने भी खुले हुए हैं उनको लाइसेंस देना। भाई मान लीजिए हमने प्राइवेट लैब खोल लिया, जैसे लखनऊ में एक लैब है ATC, analytical testing corporation, इस तरह हर राज्य में अलग अलग लैब है, तो उनको लाइसेंस देना। अगला है approval of drug formulation and manufacturing, drug के फॉर्मुलेशन और मैन्युफैक्चरिंग को अप्रूवल देना। Quality of drug cosmetic manufactured by respective state and their marketing state, जिस स्टेट पे बन रहा है, जहां से मार्केटिंग हो रही है, उनकी क्वालिटी को कंट्रोल कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट करता है। Investigation and prosecution in the respect of contravention of legal provision. कोई भी दिक्कत अगर जहां पे कोई विवाद आ रहा है दो स्टेट के बीच या किसी दवा के बीच में, उसका सुझाता भी कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट करता है। एडमिनिस्ट्रेशन एक्शन लेता है। Pre and post licensing inspection, यानी लाइसेंस देने के पहले और लाइसेंस देने के बाद भी जो जांच होती है वो स्टेट गवर्नमेंट करती है। और जो भी खराब दल है उसको वापस मंगाती है, उसको बोलती है मार्केट से उठाओ, दवा खराब है, तो उसको रिकॉल भी कौन करता है, स्टेट गवर्नमेंट का काम है ये सब करना। चलिए अब हम बात करते हैं अप्रूवल ऑफ न्यू ड्रग। एक नया टॉपिक है, किसी भी नए ड्रग की अप्रूवल कैसे होती है, हमने last lecture number chapter number 4 में पढ़ा था। तो ये अप्रूवल ऑफ न्यू ड्रग कौन देता है, CDSCO देता है, central drug standard control organisation, ये देता है आपका अप्रूवल। तो इसके कौन कौन से प्रोसेस होते हैं, कैसे अप्रूवल मिलता है, क्या इसके रूल्स रेगुलेशन होते हैं, चलिए इस टॉपिक में हम इसको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। पहला है the drug approval process varies from country to country. जरूरी नहीं है कि सभी देश में ड्रग के अप्रूवल का एक ही प्रावधान, अलग अलग देश में नियम अलग अलग हैं, अलग अलग प्रावधान हैं, अलग अलग तरीके हैं। In some countries only single body regulates the drug, ठीक है, किसी किसी देश में केवल एक ही बॉडी होती है जो कंट्रोल करती है। हमारे देश में अलग है, स्टेट अलग कंट्रोल करती है, सेंट्रल अलग कंट्रोल करती है, ठीक है। New drug will not be imported except under permission granted by licensing authority. कोई भी नई ड्रग डिस्कवर करके सडन आप इसको विदेश में नहीं भेज सकते।
Because आपको सबसे पहले सरकार से उसका लाइसेंसिंग लेना पड़ेगा, अप्रूवल लेना पड़ेगा, तभी आप उसको विदेश में भेज सकते हैं। The licensing authority, after being satisfied that the drug is permitted to be imported as raw material as a finished product, will be effective and safe use in the country, may use import permission. अगर उनको लगेगा कि जो दवा आप मंगा रहे हैं, जो आप जो भेज रहे हैं, उसका जो वो रॉ मटेरियल के फॉर्म में है या फिनिश प्रोडक्ट के फॉर्म में है, उसका यूज क्या है, हमारी बॉडी पे, किसी इंसान की बॉडी पे कोई साइड इफेक्ट नहीं है, कोई दुष्प्रभाव नहीं है, तो इसका मतलब ये समझिए कि आप इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, और जो नई डिस्कवरी है उसके लिए अगर आपका क्लिनिकल ट्रायल हुआ है तो उसको चेक करने के बाद ही आपको अप्रूवल देता है नए ड्रग के एक्सपोर्ट इंपोर्ट के। ठीक है, चलिए आगे हम बात कर लेते हैं क्लिनिकल ट्रायल का अप्रूवल कैसे मिलता है। देखिए क्लिनिकल ट्रायल आप समझते हैं क्या होता है कि जब भी कोई आप नई दवा स्टार्ट करते हैं, बनाना शुरू करते हैं, उससे पहले डिस्कवरी करते हैं, तो उसमें 2-3 फेजेस होते हैं। प्री क्लिनिकल ट्रायल जानवरों पे, और क्लिनिकल ट्रायल में phase 1, 2, phase 2, phase 3, phase 4 animals पे, ह्यूमंस पे। तो उसके लिए भी सरकार से अप्रूवल लेना पड़ता है। उसका अप्रूवल कौन देता है? CDSCO। Yes, इसका अप्रूवल कौन देता है? CDSCO। इसके रूल्स क्या है? Approval for clinical trial and application to conduct clinical trial in India should be submitted along with the date of chemistry, manufacturing, control, animal study to DCGI। आपको drug controller government of general of India को क्या क्या आपको पूरे रिपोर्ट देने होंगे, ड्रग की केमिस्ट्री क्या है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग क्या है, कंट्रोल है, किस एनिमल पे स्टडी किया गया, उसका रिपोर्ट क्या है, सारा कुछ आप सबमिट करेंगे DCGI को, तभी आपको वो अप्रूवल देगा क्लिनिकल ट्रायल के लिए। अगला है the data regarding the protocol, investigation, brochures, information, cons documents should also be attached. इसके साथ उस दवा के बारे में जितनी डिटेल आपके पास है, प्री क्लिनिकल ट्रायल का डेटा, किस एनिमल पे डेटा किया, क्या स्टडी आया, क्या रिजल्ट आया, क्या साइड इफेक्ट है, सारा कुछ आपको कॉपी अटैच करके देनी। इसके साथ साथ ये आपको कॉपी, एक कॉपी उस कमेटी को, क्लिनिकल को देनी है, और एथिकल कमेटी को भी एक कॉपी आप अप्रूवल के लिए आपको भेजनी है। शेड्यूल वाई आप जानते ही हैं क्या होता है, क्लिनिकल ट्रायल को शेड्यूल वाई कहते हैं। उसमें कुछ रूल्स हैं अलग अलग। रूल 122A है किसी नए ड्रग के इंपोर्ट के लिए, रूल 112B है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ नए ड्रग के लिए, रूल 120DA है डेफिनेशन ऑफ क्लिनिकल ट्रायल के लिए, और रूल 20E है 120 is a new drug के डेफिनेशन के लिए। तो ये चीज आपको याद रखना है, एग्जाम में ये डिटेल में कभी कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लेते हैं। ठीक है, अब इंपोर्ट रजिस्ट्रेशन लाइसेंसिंग के लिए CDSCO कैसे कंट्रोल करता है, तो उसके लिए फिर रूल है। ठीक है, अगर आपको कोई भी ड्रग रिक्वायर्ड रजिस्टर्ड Pharmacy, उसके लिए आपको फॉर्म नंबर 10 है, 10A licence लेना पड़ेगा। रूल 21 to 30 क्या कहता है, रजिस्ट्रेशन, ये इंपोर्ट सर्टिफिकेट के रूल जो है 21-30 के अंदर आते हैं। शेड्यूल D1 और D2 में क्या होते हैं, किसी भी मैन्युफैक्चरिंग साइट और ड्रग प्रोडक्ट का रिलेटेड डिटेल आता है। टाइमलाइन फॉर RC जो है वो ड्रग एंड कॉस्मेटिक रूल के लिए 9 महीना के साथ 2 महीने की प्रैक्टिस और 2 से 3 महीने का इंपोर्ट लाइसेंस होता है। ये सब इसका रूल रेगुलेशन में कुछ कुछ क्राइटेरिया है, आपको देखना है। अब आता है एक नया topic, this is the COPP। What is the COPP? COPP का फुल फॉर्म होता है सर्टिफिकेट ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। जब भी आप कोई नई ड्रग डिस्कवर करते हैं, कोई नई ड्रग बना लेते हैं दोस्तों, तो उस नई ड्रग को बनाने के बाद आपको एक जो WHO है, एक आपको CDSCO और WHO मिलकर आपको एक सर्टिफिकेट देते हैं जिसको COPP कहते हैं, सर्टिफिकेट ऑफ फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट। अगर आपने नई ड्रग डिस्कवर कर ली है, और certificate issued in the format recommended by WHO which establish the status of the pharmaceutical product and the application for the certificate in exporting country. यानी जब भी आपको इन्हें ड्रग बना ले रहे हैं तो आप WHO को एक फॉर्म सबमिट करेंगे जिसमें सारा डिटेल भरा होगा, उसके अप्रूवल के बाद ही आप ड्रग को किस कंट्री से दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर पाएंगे। ठीक है, ये जो अप्रूवल होते हैं किसी एक प्रोडक्ट के लिए होता है, ना कि पूरी कंपनी के लिए। ऐसा नहीं कि आपने अप्रूवल किसी कंपनी का ले लिया और आप उस कंपनी की सारी दवाएं एक्सपोर्ट कर रहे हैं, नहीं, हर अलग दवा को एक्सपोर्ट करने के लिए अलग COPP आपको लेना पड़ेगा, यानी हर एक सिंगल ड्रग के लिए COPP अलग अलग होते हैं। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं स्कोप क्या है, COPP का स्कोप क्या है। The certificate of pharmaceutical product is needed by the importing country when the product is question intended for registration, licensing, authorization और रिन्यूअल ऑफ रजिस्ट्रेशन। ठीक है, अगर आपके पास COPP licence है, COPP का अप्रूवल है, तो आपको ड्रग को इंपोर्ट करना हो, उसको लाइसेंसिंग करानी हो, फिर से रीलाइसेंसिंग करानी हो, कुछ भी उसके लाइसेंस को बढ़ाना हो, डिस्ट्रीब्यूशन करना हो, ये आपको एक वैधानिक अधिकार देता है कि अगर आपके पास COPP licence है WHO के द्वारा दिया हुआ, तो आप आसानी से ये सारे काम कर सकते हैं। ठीक है, certification has recommended by WHO to help undersized drug regulatory authorized और drug regulatory authorized without paper quality assurance facilities in importing country to assess the quality of pharmaceutical products as prerequisite of registration और importation। ठीक है, अगर आपके पास WHO का लाइसेंस है तो आप बिना किसी और पेपर वर्क के, बिना किसी और पेपर डॉक्यूमेंट के आप आसानी से अपनी दवा को किसी दूसरी कंट्री में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। ये इसका सबसे बड़ा स्कोप है। आपको कुछ भी अलग से कोई डेटा, कोई पेपर वर्क, कोई अप्रूवल लेने की जरूरत नहीं है अगर आपके पास ये लाइसेंस है। ठीक है, बाकी WHO का काम क्या है? WHO का मेन काम होता है कि वो GMP certification देता है किसी प्रोडक्ट के लिए, किसी कंपनी को GMP certification देता है कि आपकी कंपनी इस लायक है कि आप प्रोडक्ट बना सकते हैं। फिर वो आपके अलग अलग ऑफिसर्स होते हैं जोनल लेवल पे, सब जोनल लेवल पे CDSCO के, जो आपके यहाँ विजिट करते हैं और आपको GMP का सर्टिफिकेट देते हैं। अगर आप कंपनी GMP certified है तो आप आसानी से किसी भी प्रोडक्ट को बना सकते हैं जो उसके शेड्यूल के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगली बात ये करते हैं कि अगर आपको COPP licence लेना है, आपको किसी अपने ड्रग के लिए COPP licence लेना है, तो क्या क्या आपको रिक्वायरमेंट है। अगर आप कल कंपनी के मालिक बनते हैं, आपने कोई नई ड्रग डिस्कवर कर ली है, आपको उसका COPP licence लेना है एक्सपोर्ट करने के लिए, तो आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट होगी। पहला, आपको जो एप्लीकेशन देना है उसमें फ्रेश सर्टिफिकेट लिखना है कि आपको लाइसेंस फ्रेश चाहिए कि रिन्यूअल चाहिए। कभी कभी आप रिन्यूअल कराते हैं लाइसेंस, कभी फ्रेश करते हैं, तो वो आपको लिखना पड़ेगा। दूसरी बात, जो application should be received by CDSCO officer and completed application in all respect should be inspected by inspector on first come first basis। इसमें क्या होगा, आप जब एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करेंगे CDSCO officer के, तो उसमें कोई भी भौकाल अभाव नहीं चलता कि आपको पहले उसका बाद में, जो जैसे आता है, जैसे जिसका पेपर लगेगा उसी ड्यूरेशन के हिसाब से उसको लाइसेंस या अप्रूवल मिलेगा। The forwarding letter जो उसमें होना क्या चाहिए, उसमें प्रोडक्ट में ग्रांट ऑफ COPP के साथ साथ उसमें मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस जो आपकी वो होनी चाहिए, प्रोडक्ट का डिटेल होना चाहिए, समरी सीट होना चाहिए, फाइल और WHO GMP की रिक्वायरमेंट जो भी है सारा कुछ उस फाइल के साथ आपको अटैच करके भेजना है। और list of major master documents, जैसे मास्टर एसओपी है, क्वालिटी मैनुअल है, स्पेसिफिकेशन है, मास्टर फार्मूला है, एसओपीज है, ये सब भी इस प्रोडक्ट का आपको सारा का सारा उस पेपर के साथ लगा करके भेजना होगा। चलिए अब हम बात करते हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या रिक्वायरमेंट है। अगर आपको रिवैलिडेशन ऑफ सीओपीपी का अगर ग्रांट लेना है, यानी कि आपने एक बार लाइसेंस ले लिया है, अब आपको दोबारा उस पर अप्रूवल लेना है, फिर से उसके ड्यूरेशन को बढ़ाना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म भरना है मैन्युफैक्चरर को, उसमें साइट मास्टर फाइल देनी है, ठीक है, कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस देना है, कितने खर्चे आ रहे हैं, लिस्ट ऑफ अप्रूवल प्रोडक्ट्स देने हैं, list of product applied for the insurance of assurance of COPP देना है, लिस्ट ऑफ एसओपी और एसटीपीज देना है, स्टेबिलिटी डेटा देना है 3 बैच का, कि 3 बैच हमने बनाया उसकी स्टेबिलिटी इतनी है, प्रोडक्ट खराब नहीं हो रहा है, इक्विपमेंट इंस्ट्रूमेंट क्या यूज करो उसको देना है, टेक्निकल स्टाफ क्वालिफिकेशन ये सारा उसको आपको डिटेल देना है, मैन्युफैक्चरिंग लेआउट देना है, प्रोसेस वैलिडेशन देना है 3 ब्रांच का, स्कीम डायग्राम देना है वाटर सिस्टम का, ठीक है, एचवीएसी सिस्टम का डायग्राम, 2 साल के जो आपको वैलिडेशन का एक्सपर्ट का डिटेल है वो देना है, और प्रोडक्ट का मनी शीट, यानी सारा प्रोडक्ट का डिटेल बैलेंस शीट आपको भेजना है, तभी जाकर आपको उसको री अप्रूवल आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए लीगल डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए आपके सामने डॉक्यूमेंट है, फॉर्म 50 चाहिए, पीओए चाहिए, ठीक है, कुछ रेगुलेटरी डॉक्यूमेंट्स है, नेशनलाइज्ड प्लांट रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट चाहिए, मैन्युफैक्चरिंग एंड मार्केटिंग लाइसेंस चाहिए, नेटराइज्ड फ्री स्केल सर्टिफिकेट चाहिए सेल, और जीएमपी सीओपी सर्टिफिकेट चाहिए। इतना चीज आपको लगाना होता है उसके साथ में, ठीक है। कुछ टेक्निकल डॉक्यूमेंट है, जैसे कि प्लांट मास्टर फाइल में आपके profile of company, organisation company का नाम, प्लांट मशीनरी कौन कौन सी है, मशीनरी कंडीशन क्या है, आईओपी डीक्यूक्यू क्या है, एसवीएस सिस्टम क्या है, मेन मटेरियल मूवमेंट क्या है, ये पूरा सर्टिफिकेट आपको जो मिला है कंपनी का, ये भी डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करना होगा। कुछ ड्रग मास्टर फाइल, जो दवा के बारे में आप सबमिट करने जा रहे हैं उस ड्रग का पूरा मास्टर फाइल कि मैन्युफैक्चरिंग कैसे हुआ, उसका फ्लो चार्ट क्या है, क्वालिटी एश्योरेंस क्वालिटी कंट्रोल की रिपोर्ट क्या है उस दवा की, control of contamination, cross contamination का उसका कोई रोल क्या कंट्रोल है, ठीक है, कंटेनर क्लोजर सिस्टम क्या है, रिस्क मैनेजमेंट कैसा है, validation of verification, stability data, biocompatibility और क्लिनिकल स्टडी रिपोर्ट उस ड्रग का आपको यहाँ पे सबमिट करना है। सारे थ्योरेटिकल पोर्शन है, एज it is copy में लिख लीजिएगा और जितना पॉइंट याद हो सके उतना कॉपी में लिखिएगा, बस इतना ही आपके लिए काफी है, ठीक है। और उस प्रोडक्ट का कुछ लेबल और इंसर्ट जो भी आपने लगाया है वो लेबल भी आपको सबमिट करना है अलग से, उस पर जो भी आपने डिटेल लिखा है वो सारा कुछ सबमिट करना है। बस यही सिंपल सा CDSCO था टॉपिक हमारा दोस्तों, और ये हम लोगों ने इस चैप्टर को खत्म कर लिया है। हम लोगों ने पूरा का पूरा इंडस्ट्रियल Pharmacy सेकेंड को पांचों यूनिट खत्म कर लिया है अगले एक हफ्ते के अंदर। अब हमारे पास बचे एनडीडीएस, उसे खत्म करना है, उसकी 3 यूनिट बची है, और एनालिसिस चल रही है उसकी 3 यूनिट बची है, 2 यूनिट बची है आपके Pharmacy प्रैक्टिस की, और इन सबको हम खत्म करके जल्दी ही सिलेबस आपको खत्म करेंगे। मुझे पता है आपका पेपर है नवंबर में, मैं उससे पहले पहले खत्म करने की पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, take care, bye bye and love you.